नमस्कार मित्रों, आज हम जानेंगे मनुष्यों की आदि भाषा क्या थी, गोत्र कैसे शुरू हुआ और कैसे उपनाम रखने की परंपरा आगे बढ़ी। तो ये बहुत कौतूहल का विषय है, इस बारे में सब लोग जानना चाहते हैं कि आखिर जीवन की शुरुआत में लोग कैसे बात करते थे, भाषा कैसी थी या बहुत सारी चीज़ें। तो आज उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो शुरू करते हैं भाषा से, आदि भाषा क्या थी। तो सृष्टि के आरंभ में प्राकृतिक भाषा थी। प्राकृत भाषा अर्थात प्रकृति की भाषा। तो प्रकृति की भाषा में क्या है, जैसे चिड़िया की आवाज़ अपनी आवाज़ होती है, शेर का अलग अपना आवाज़ होता है, या विभिन्न जानवरों का अपना अलग आवाज़ होता है, और दूसरी होती है इशारों की भाषा। तो इन दोनों को मिला करके, विशेष ध्वनि और इशारों को मिला करके जो बात करने की शैली विकसित हुई उस समय, उसी को प्राकृत भाषा कहते हैं। तो शुरुआत में यही माध्यम थी बात करने का, विचार प्रकट करने का, प्राकृत भाषा। कालांतर भगवान शिव द्वारा माता शक्ति को भाषा का ज्ञान दिया गया और माता शक्ति से सप्तऋषियों को भाषा का ज्ञान मिला। तो ये प्राकृतिक भाषा के बाद पाली और तमिल, ये दो भाषाओं का ज्ञान मिला था। भगवान शिव से मात, माता शक्ति को और माता शक्ति से सप्तऋषियों को। तब ये पाली और तमिल प्रचलन में आई। तो अभी देखते हैं कि जितने भी बौद्ध काल के जो भी साहित्य हैं वो सारे पाली में है और दक्षिण में जो भी साहित्य हैं वो सारे तमिल में है। लेकिन ये भी जो भाषा थी ये पूर्ण नहीं थी, ये भी सांकेतिक भाषा ही थी। तो एक साहित्य रचना के लिए एक पूर्ण भाषा के रूप में संस्कृत का ज्ञान जो है महादेव द्वारा फिर माता शक्ति को दिया गया और माता शक्ति से अन्य सप्तऋषियों को मिला और सप्तऋषियों से मानव में आया। तो संस्कृत का उपयोग साहित्यिक रचनाओं के लिए किया गया। बाकी बोलचाल में प्राकृत भाषा धीरे धीरे विकसित होती चली गई। तो बोलचाल में वही क्षेत्रीय भाषा ही रह गई। लेकिन जितनी भी साहित्यिक रचनाएँ हुई, सारी की सारी साहित्यिक रचनाएँ संस्कृत भाषा में हुई। अब इसके बाद जानते हैं द्वीप निर्माण। तो शुरुआती समय में जब सृष्टि का प्रारंभ हुआ था तो उस समय सारे तल, पृथ्वी के सारे तल जुड़े हुए थे। कालांतर बारिश से समय चक्र चलता रहा, परिवर्तन होते रहे तो जल स्तर बढ़ता गया। जल स्तर बढ़ा तो पृथ्वी कई द्वीपों में बढ़ गई। इस तरह से कई द्वीपों का निर्माण शुरू हुआ। अब आते हैं गोत्र के बारे में। तो गोत्र जो है, शुरुआत गोत्र जो है वो ऋषि परंपरा से ही है। तीन या चार ऋषि हैं जिनका गोत्र चला है। कश्यप ऋषि हैं, अगस्त हैं, ऐसे बहुत सारे हैं। शुरुआती टाइम में इनसे ही गोत्र चला है। उसके बाद अलग समय में फिर कुछ ऋषि हुए हैं, उनसे गोत्र चला है। तो गोत्र का संबंध ऋषियों से है, जहाँ लोग शिक्षा प्राप्त करते थे और शिक्षा प्राप्त करके शिक्षा प्राप्त करते थे, वहीं से गोत्र की शुरुआत होती थी। गोत्र का संबंध वंश से नहीं है। शुरुआत के समय में गोत्र का संबंध वंश से तो बिल्कुल नहीं था। इसकी शुरुआत शिक्षा से थी, ऋषियों से थी, गुरुकुल से था। कालांतर लोगों ने गुरुओं के नाम पर भी, स्थान के नाम पर भी और कुल के नाम पर भी गोत्र अपनाया। इसी तरह उपनाम का भी है। उपनाम की शुरुआत कैसे हुई कि पहले जो है पिता का नाम उपनाम के रूप में लिखा जाता था। जैसे मान लीजिए राजेश का पुत्र ऋषि है तो ऋषि उसके बाद राजेश ऐसे नाम आएगा उसका। तो ये परंपरा चली। उसके बाद उपनाम जो है जगह के नाम पर भी, गाँव के नाम पर भी, जैसे कि महाराष्ट्र में अगर कोई नाय गाँव का है तो वो नाय गाँवकर लिखता है, गोरे गाँव का है तो गोरे गाँवकर लिखता है, इस तरह। और दक्षिण भारत में कुलीन परंपरा चलती है तो उसमें पिता का नाम, पिता का नाम ऐसे, उनके पिता का नाम ऐसे ऐसे होता है। मतलब पूरी उनके नाम में उनकी पूरी वंशावली होती है। तो इस तरह से उपनाम अस्तित्व में आया। तो ये तो शुरुआती था कि पिता के नाम से उपनाम शुरू हुआ। इसके बाद क्या हुआ कि राजतंत्र में जब कई राजा बने तो कई तरह की पदवियाँ होती थी, जैसे कि मंत्री की, सामंत हो गया, छोटे राजाओं की, छोटे राजाओं में ज़मींदार आते थे तो उनकी एक पदवी, तो जैसे कि चौधरी, ठाकुर, ये सब जो थी, ये ऐसे उपनाम आने लगे। तो किसी के नाम के पहले आता था और किसी के नाम में बाद में आता, अर्थात पदवियों को भी सरनेम बना के प्रयोग किया जाने लगा। तो इसी तरह से है उपनाम का इतिहास। तो आशा है आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो ये जानकारी शेयर कीजिए और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करते रहिए कायस्थों से जुड़े हुए जानकारी जानने के लिए और इस तरह के इतिहास जानने के लिए। नमस्कार।